देखो, सबसे पहले तो ये कहूँगा सेंसर बोर्ड वाकई में पगला गया है हमारे इंडिया का। अरे एक तरफ आप कहते हो एजुकेशन सिस्टम बदलो, इसे बढ़िया बनाओ, लेकिन जब ऐसे छोटे-छोटे एफर्ट लगते हैं तो आप सर नीचा कर लेते हो। भाई साहब, मूवी में कहीं से कहीं तक ऐसा कुछ नहीं लगा कि इसे नहीं देखना चाहिए। इवन मैं तो कह रहा हूँ अंडर 18 को भी देखना चाहिए। आफ्टर ऑल टीनेजर ऐसी गलतियों से गुजरते हैं तो उनके सामने ड्रामेटिक वे में एक ऐसा वैल्यूएबल लेसन मिल रहा है, तो मैं मानता हूँ कहीं ना कहीं कुछ तो जरूर सीख मिलती बच्चों को भी, अगर उन्हें भी मूवी दिखाई जाए तो। दूसरा देखो, मॉडर्न जमाना है, जितनी तेजी से आगे बढ़ रहे हैं हम सबको भी इसी अपडेट होना पड़ेगा। हाँ, ऐसा है कि बहुत सी चीज़ें बोल्डली खुल के खड़े शब्दों में बोली गई हैं मूवी में, जो फैमिली ऑडियंस को एक बार के लिए हिचकिचाहट पैदा कर देंगी। लेकिन आप ही बताओ, इससे कहीं ज़्यादा बुरा क्या हम अपने गली मोहल्लों में नहीं सुनते हैं, आस पड़ोस में नहीं सुनते हैं? लेकिन मूवी में ये सब कुछ जो भी बोला गया है, स्क्रिप्टिंग हुई है, एक वैल्यूएबल लेसन डिलीवर करने के लिए बोली गई है या रखी गई है जनता के सामने। दोस्तों, स्टोरी लाइन पूरी नहीं बताऊंगा, बिल्कुल भी स्पॉइलर नहीं दूंगा, क्योंकि ये कंटेंट है यार, एंटरटेनमेंट विथ लेसन। आपको देखना चाहिए, खासकर मैच्योर ऑडियंस को, ताकि अपने घर में आने वाली ये पीढ़ी में वो विजन रख सकें और उसका सुधार भी कर सकें। तो मेरे हिसाब से ए सर्टिफिकेट की रेटिंग नहीं देनी चाहिए थी मूवी को। मूवी बहुत अमेजिंग है। Pankaj Tripathi ये बंदा जो छाया है पूरी मूवी में, भाई एक एक सीन में जो जान डाली है इस बंदे ने, कह सकते हैं अक्षय पाजी का चेहरा होने के बाद भी he is the main pillar of this movie. Hats off है यार इस बंदे को। कैसे एक मिडिल क्लास फैमिली का कैरेक्टर पकड़ना, फिर उसमें उसे इतनी फील के साथ घुसकर वो रॉ प्रॉब्लम्स को देखना जो हम सबके घर में कहीं ना कहीं चल रही हैं, उसे बाहर निकाल कर लाना और फिर स्क्रीन में प्रेजेंट करना, भाई मैं कहूँगा बहुत ऑसम है, अमेजिंग। डायरेक्टर की विजन बहुत सॉलिड है यहाँ पर, क्योंकि ऐसे लेसन की हमें ज़रूरत है। दूसरा, भगवान का कनेक्शन करना इस मूवी में मुझे नहीं लगता कहीं गलत था, और ऐसा नहीं कि कोई गलत इस्तेमाल के लिए कर रहे हैं, क्योंकि Pankaj Tripathi भोलेनाथ का बहुत बड़ा भक्त होता है, अपने पूरे शहर में जाना माना। तो ये चीज़ तो आप जानते ही हो ना, जो कोई बंदा औसम हो, जिसका पास फेम हो, तो उसकी छोटी सी छोटी चीज़ों को लोग मौका देखकर क्रिटिसाइज जरूर करते हैं और उसे नीचा दिखाने में पूरी कोशिश करते हैं। हालांकि समटाइम प्रॉब्लम इतनी बड़ी होती नहीं है, बस फिर यही कनेक्शन है Pankaj Tripathi का। बेटा स्कूल में मोबाइल में कुछ देखते पकड़ा जाता है और कोई उसे कर देता है वायरल। कोई अननोन बंदा होता तो छूट जाता, लेकिन ये है शिव भक्त कांति सरन मुत्कल का बेटा जिसके पास फेम है, तो इसे तो क्रिटिसिज्म मिलेगा ही। अब यहाँ पर यह बड़ा प्यारा कनेक्शन है कि भाई जब भक्त टूटने लग जाएगा, दुनिया के बेबुनियाद आलोचनाओं से टूटने से अंदर ही अंदर मरने लग जाएगा, तो सच्चे भक्त की मदद तो भगवान करेंगे ही ना, किसी भी रूप में आके करेंगे। तो ये है कनेक्शन। अब ये गलत कहाँ से है, I don't know. दूसरी तरफ पॉजिटिव एंगल ये देखो ना, जो आज की नास्तिक दुनिया है जिसमें भगवान पे भरोसा नहीं है, तो उनको एक स्ट्रॉन्ग मैसेज मिल रहा है कि यदि तुम्हारी भक्ति सच्ची है तो भगवान जरूर मदद के लिए आएंगे। बाकी मूवी पूरी इसी कॉन्सेप्ट में घूमती रहेगी, कोर्ट रूम ड्रामा बहुत दमदार देखने को मिलेगा। Pankaj Tripathi की तरफ से जो पंचेस डिलीवर होंगे मजा आ जाएगा। सिंगल लाइनर में भी क्या माहौल सेट कर देंगे वो, कमाल है। मतलब आप उनकी एक्टिंग तो जानती हैं।
मतलब जब भी कोर्ट रूम ड्रामा चलेगा आप हंसते हंसते पागल हो जाओगे। दूसरा ये भी है कि Pankaj Tripathi एक कॉन्फिडेंट पर्सन है, लेकिन ये बंदा सारी चुनौतियों से लड़ के कुछ भी नया सीखने के लिए ऑलवेज रेडी है। तो वो एक वकील की तरह पूरी कोशिश करेगा एक्ट करने की, लेकिन उसे कोर्ट में एक वकील की भूमिका निभानी आती नहीं है। तो उनकी तरफ से ऐसी ऐसी हरकतें होंगी क्योंकि उन्हें पता नहीं है एक ऑर्डर ऑफ वर्किंग कैसे कोर्ट में काम करता है। तो ये पार्ट अच्छा खासा कॉमिक टाइम देकर जाएगा। अक्षय बाजी को तो ऐसे साइड रोल दिखाया गया है मूवी में एज सपोर्टिंग कास्ट में, और भोला भंडारी के गेटअप में जो जम रहे हैं, या यूं कहो कि भोला का दूत बन के जो जम रहे हैं, कसम से जान डाल दी है इन्होंने भी अपने कैरेक्टर में। समटाइम मामला इतना इमोशनल हो जाएगा आपके आंसू तक निकलने को होंगे। एक भगवान का अपने भक्त के साथ कनेक्शन बहुत स्ट्रांग दिखाया गया है। बाकी जो 27 चेंजेस करे गए थे वो कहीं ना कहीं साफ पकड़ में आ रहे हैं मूवी में, क्योंकि समटाइम डायलॉग कुछ और हो रहे हैं और लिपसिंक हो ही नहीं रहा है। तो यस, पता लग रहा है कि अलग से एडिटिंग है, हालांकि समझ में आ रहा है कि आखिर क्या होने वाला था सीन में। तो मेरी नज़र में मूवी औसम है, मैं तो कहूँगा बच्चों को भी दिखाओ, क्योंकि एंटरटेनमेंट के साथ साथ बहुत कुछ सीखने को भी मिलेगा मूवी से। बाकी अब लगाते हैं पूर्ण विराम, और अब आप लोग बोलेंगे कि गदर 2 और OMG 2 में बेस्ट मूवी कौन सी लगी आप लोगों को, या फिर कौन सी मूवी होने वाली है आप लोगों की बेस्ट। और जिसने भी OMG 2 को देख लिया है तो अपना एक्सपीरियंस कमेंट बॉक्स पर जरूर शेयर करके जाना। बाकी movie review और बॉक्स ऑफिस से जुड़ी सभी अपडेट्स के लिए और बॉलीवुड, हॉलीवुड और साउथ फिल्मों की अपडेट्स के लिए हमारे साथ ऐसे ही जुड़े रहना। और अगर चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर करना, दूसरा अंगूठे वाला बटन दबा के वीडियो को लाइक जरूर करना। मिलते हैं अगली वीडियो में, जय हिंद।